नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों CSIR Indian Institute of Petroleum की तरफ से आईटीआई और डिप्लोमा वालों के लिए बहुत ही अच्छी भर्ती निकल के आ रही है। दोस्तों ये भर्ती आपकी परमानेंट होने वाली है और ये आपकी भर्ती जो है देहरादून उत्तराखंड के लिए रहने वाली है। दोस्तों यहाँ पे ऑल इंडिया के बंदे अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म चालू हो गए हैं आपके बीस दस दो हज़ार तेईस से और इनका जो लास्ट डेट रहने वाला है वो नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस रहने वाला है। तो काफ़ी टाइम है दोस्तों यहाँ पे आपको फॉर्म भरने का। और इसमें the last date of receipt of hard copy of application, जो आपका प्रिंट आउट निकलेगा एप्लीकेशन के बाद और आपके जो कंसर्न जो डॉक्यूमेंट रहेंगे उनको आपको इसमें लगाकर उन्नीस ग्यारह तक इसके एड्रेस पे भेजना है। यहाँ पे दो तरह की पोस्ट इन्होंने निकाली हुई है। पहला तो है यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट जो कि डिप्लोमा वालों के लिए है, दूसरा है टेक्नीशियन ग्रुप वन। तो ये जो है मतलब ग्रुप टू की है ये, और इसमें टेक्नीशियन में जो आईटीआई वाले हैं वो लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम बात करें डिप्लोमा वालों के लिए तो टोटल पोस्ट की हम बात करें तो टोटल पोस्ट उनके लिए चौबीस हैं और यहाँ पे आईटीआई वालों के लिए टोटल ट्वेंटी सेवन पोस्ट यहाँ पे निकाली हुई हैं। पे स्केल की हम बात करें एज पर सेवन्थ सीपीसी तो पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक रहने वाला है और जो सैलरी रहेगी स्टार्टिंग वो रहेगी आपकी fifty nine thousand one hundred ninety six rupees. तो इतना आपको सैलरी दोस्तों यहाँ पे मिलने वाला है अगर आप डिप्लोमा से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और जॉब पा लेते हैं तब। आईटीआई वालों के लिए भी यहाँ पे ठीक ठाक यहाँ पे सैलरी स्टार्टिंग बन रही है तैंतीस हज़ार एक सौ अठारह रुपये और मैक्सिमम एज लिमिट जो है अट्ठाईस साल है। ये यूआर कैटेगरी के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो उनको यहाँ पे जो रूल है उसके हिसाब से छूट यहाँ पे मिलेगी। तो हम यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो हम डिप्लोमा वालों के लिए पहले बात कर लेते हैं। ये मैकेनिकल का पोस्ट रहने वाला है। यहाँ पे चार पोस्ट टोटल निकली है। एज लिमिट अट्ठाईस साल है और यहाँ पे आ, देखो इसमें दो तरह का डिप्लोमा मांगा हुआ है। मतलब अगर आपने डिप्लोमा रेगुलर किया है तो तीन साल का होता है। तो यहाँ पे तीन साल के साथ इन्होंने कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। आप यहाँ पे देख सकते हो diploma in mechanical engineering oblique ये मतलब technology of at least three year full time duration और इसके अलावा at least two year full time duration in case of lateral admission with minimum sixty percent. जैसे आईटीआई करने के बाद अगर आप एडमिशन ले लेते हैं दो साल में आपका डिप्लोमा हो जाता है तो इसमें क्या है साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे साठ परसेंट के अलावा experience of two years in the relevant area और फील्ड, तो यहाँ पे इन्होंने दो साल का एक्सपीरियंस मांग लिया है अगर आपने लेटरल एंट्री से डिप्लोमा किया है तो। तो दोस्तों ये क्वालिफिकेशन सभी में सेम रहने वाली है और यहाँ पे जो पोस्ट निकली हैं डिप्लोमा वालों के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स की हैं, सिविल की हैं। <clears throat> और फिर केमिकल इंजीनियरिंग की हैं, केमिकल साइंस की पोस्ट यहाँ पे निकली हुई है और माइक्रोबायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी की यहाँ पे पोस्ट निकाली हुई है दोस्तों। और इसके अलावा यहाँ पे साइंस एंड कम्युनिकेशन की भी यहाँ पे पोस्ट इन्होंने निकाली हुई है। अब हम बात कर लेते हैं आईटीआई वालों के लिए। आईटीआई वालों के लिए दोस्तों यहाँ पे टेक्नीशियन की पोस्ट, टोटल पोस्ट की हम बात करें तो 27 इन्होंने निकाली हुई है। पहली पोस्ट यहाँ पे केमिकल साइंस की, तो दोस्तों यहाँ पे केमिकल साइंस की आठ पोस्ट इन्होंने निकाली हुई है। कैटेगरी यहाँ पे दी हुई है। एज लिमिट वही अट्ठाईस साल है। तो इन्होंने यहाँ पे दसवीं तो मांगी हुई है, साथ में दोस्तों दसवीं के साथ में आ, मतलब आपको दसवीं जो है पचपन परसेंट के साथ होना चाहिए आपके पास, और आईटीआई होनी चाहिए अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट से, या इसके अलावा लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल प्लांट से आपके पास आईटीआई रहनी चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। इसके अलावा टर्नर ट्रेड में हम बात करें, टर्नर ट्रेड में एक पोस्ट है यहाँ पे, और क्वालिफिकेशन वही सेम है, दसवीं में पचपन परसेंट और टर्नर से आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। इसके अलावा ग्लास ब्लोइंग की यहाँ पे हैं, तो इसकी एक पोस्ट है, क्वालिफिकेशन सभी में सेम है, आईटीआई इन्होंने मांग रखा है। इसके अलावा यहाँ पे प्लम्बिंग की पोस्ट हैं, तो इसमें प्लम्बिंग से आईटीआई होना चाहिए आपके पास। और फिर इसके अलावा कारपेंटरी का है, कारपेंटर से आईटीआई आपके पास होना चाहिए। और रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग की यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है, तो इससे आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। और वेल्डर की यहाँ पे एक पोस्ट निकली हुई है। सिविल इंजीनियरिंग यहाँ पे मेसन ट्रेड मांगा हुआ है इन्होंने, मेसन ट्रेड से आपके पास आईटीआई होनी चाहिए दोस्तों। इसके अलावा फिटर की यहाँ पे तीन पोस्ट निकाली हुई हैं इन्होंने, और फिटर से आईटीआई आपके पास होनी चाहिए, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा डीजल मैकेनिक की भी है यहाँ पे एक पोस्ट, और मोटर मैकेनिक की यहाँ पे दो पोस्ट हैं, और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की यहाँ पे दो पोस्ट रहने वाली हैं। लाइब्रेरी की एक पोस्ट रहने वाली है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की यहाँ पे दो पोस्ट रहने वाली हैं। इसके अलावा बॉयलर अटेंडेंट की यहाँ पे एक पोस्ट रहने वाली है। तो दोस्तों ये थी वैकेंसियों की डिटेल। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई करिए। सैलरी की दृष्टि से और जॉब प्रोफाइल की दृष्टि से काफ़ी अच्छी जॉब है दोस्तों। चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you so much.